सभी को नमस्कार, जय विद्या, जय समस्कृति, जय भारत मता मेरे सामने उपस्ति, आप सभी कारे कट्ता एवं सिक्षानुरागी महानवववं को नमस्कार, कहता हुआ, मैं अपने बात प्राराब्ट करता हुआ, वैसे आप में से कई लोग जानते हैं, मैं कोई शिक्षाविद्य नहीं हूँ, किन्तो लंबी समय से समाजिक कारे में रहते हुए, बात में विद्यवार्ति में आप सबके साथ काम करते हुए, जो हजारों परिवारों में विशेश करके पूर्वत्तर में, एक हजार से अधिक गवं में रूम ते फिर्टे मेरे मन में जो विचार आते हैं, आपके सामने में रखने का प्रयास करूँगा। 1900 साइन्तवलिस को अपने भारत स्वाधिन हुआ यह हम सभी जानते हैं, स्वाधिनता प्रप्ति के बाद अपने देश में काफी बड़ी मात्र में साक्षरत का परसेंटेज बड़ा है। स्कूल, कालेजेज, युनिवर्सिटीज के सक्यों बहुत बड़ी परोड़ों लोग शिक्षा अगरण भी किया है। अभी भी कर रहे हैं। किन्तो मन को कश्ट देने वाले एक बात है। साक्षरता तो काफी बड़ी है। इस कालखंड में। किन्तो अपने देश में अभी भी हजारों लोग प्रतिवर्ष पूखा पेट से आत्मत्य करने को बात्य है। अपराद है। उनके संक्या बड़ी है। और उन्नीस सव साहितालिस की तुलना में अभी हम देखते हैं। दुर्निती भरष्टाजर भी काफी मात्रा में बड़ी है। जब तो इसके बारे में सोचता हूं। यह द्यान में आता है। अपने जो देश में प्रचली के सिक्षा प्रणाली है। देश आजाद होने के बात में भी इसे शिक्षा प्रणाली में कोई मौलिक अंतर नहीं आया। अपने देश के जैसे नागरिक चाहिए। यह नहीं यह सका। कि यह प्रकार से शिक्षा व्याउस्ता का फेल्यू रहे। किम्तु गता कुछ वर्षों में धीरे धीरे सरकार में भी कई लोग नए नए ले उन लोग दायत्यों आये। और पूरी विश्वभर में भी इस शिक्षा व्यास्ता के बारे में गयाराई से विचार हो रहा है। इसलिए त्रीन-चार वर्ष पूर्वर्ण ये युनिस्को के डेलर्स कमिटी कर एक रिपोर्ट सामने आया। उसमें डेलर्स महोदे ने इस शिक्षा के संबन्ध में बात कहिते समय कुछ शब्द परेकिया नोंने। इसमें नोंने बताया। एड्जिकेशन शुट भी रूटेट इन खल्चर और कमिटेट तो प्रोग्रेस। सिक्षा है देश शकाल परस्तिक अनसार स्थान या समस्कुति के साप में जुड़े रहना चीए। जो प्रत्यक स्थान पर आपना आपना कुछ विसेशताय होते इसके भावी पीडी को जानना चीए। और दूसरा है कमिटेट तो प्रोग्रेस। आगे बढ़ना चाहिए सारी दुनिया। इसके लिए कुछ कामन बातों को लेकर पूरी दुनिया में प्रयास होना चीए। यह कामन बाते जो है वो है जिवन मुल्यां के संब्ध में। मानवता से संब्धित कई बाते हैं हुमेन वैल्यूस सारी दुनिया के लिए लागो है। जिसके और अभी इस दुनिया का ज्यान आकर्षित हो रहा है। कुछ वर्ष पहले तक किसी विर्थित का विर्थित्तों का माते समय लोग बोलते थे आई क्यू कैसा है उनका। इंटेलिजेंट कोशियन कैसा है। अभी गतकुच वर्षों से और एक नया शब्द जुड़ा है। और है एक्यू इमोशनल कोशियन कैसा है। आसपास के लोगों के सुब दुख्य के प्रति इनका समय दना कैसा है। इमोशनल कोशियन इसके भारे में ध्यान जारा है लोगों का। यह अच्छी परिडाम है। पर आसको जो विश्य है कि वैल्यू बेस्ट एज्जिकेशन। इवैल्यूस जीवन मुल्य क्या है। कभी-कभी कुछ बात हैं सारी विश्यों के लिए सामाने होते हैं। कि तो कई बाते विभिन्ना रहे अर्षाष्टों के स्तिति, काल अनुक्या अमिसार कुछ अलग भी होते हैं। अपने भारत में मानाव जाती के संब्ध में इस सारी प्रकृति के संब्ध में सोचते समय एक दृष्ट को ना है। कि तो कई बातों में एउरोपियन देशों का पास्चेतलोगां का दृष्ट कुछ अलग होता है। आजम भारतिया जीवन मुल्य में कुछ प्रमुक बाते हैं। तो उसके बारे में तो चर्चे करेंगे। अपने देश में प्राचीन कान से ही। कि शिक्षा व्यावस्ता मुख्यत हाँ गुरुकुल व्यावस्ता रही है। एक गुरुकुल आश्रम होता है। वहाँ प्रमुक गुरु एक रहता है। अनुभवी विद्वान और उनका सहाय कनेक होते है। विभीन्हा विश्वय पढ़ाने वाले उनका सहयावकातना होता है। तो उसमें पुरिष भी होते थे और महिले भी होते थे। बालिक अवं के लिए ये महिले पड़ातेते कई विशाई, ऐसे भी अपने इथियास में आता है, इस जेवन मुल्यों के सम्मन्ध में हम भारतीय संस्कुत्य के जेवन दर्शन के आधारवन देखते हैं, इस पहड़ा जेवन मुल्य है, आध्यात मिलता है, स्पिरिट्चुालिटी, हम भारत में ये मानते हैं, आत्मा अमर है, आत्मा स्यास होते हैं, उनका कभी मुर्त्य नहीं रहते हैं, कभी-कभी शरीर बदलता है, कि आत्मा किंतो एक शरीर से दूसरे शरीर में जाता है, किंतो उसका कभी मुर्त्य नहीं होते हैं, अपने भगवद्गीता में इसका बात बहुत विश्थार से आते हैं सांख्य योग में अपने देश में ये आथ्याक्त मगता इसका प्रभाव के करण ही अपने महावशों ने सिक्षा दिये समाज को परहिता सरीश धर्म नहीं बाई परापीडा सम नहीं अधम आई दोसरों को जैसे सहीयो करना उनको आगे बढ़ने के लिए तो इससे बढ़कर कोई धर्म नहीं और अपने स्वार्द के लिए दोसरों को कश्ट देना इससे बढ़कर को ये अधम आई ये नीच बात भी नहीं अवर अपने देश में ये आथ्यात्मिक सभाव के करने परिवार योस्था सुद्रण रुप से प्राचन काल से खड़ी रहीं और क्यावल अपने पांच दस लोग रहने का परिवार है नहीं अपने रिश्यमुनेयों आगे जाकर सारी विश्यों का एक परिवार माने वसुधाईवा पुटुम्ब को और ये कट्टे समय भी अपने ये रिश्यों का विचार स्पस्ट था इशा वाश्यमिदम सर्म यत किंच जगत्यां जगत्त तेन तेन भुंजी था मार्पशित दुद्ध्वनम् ये सारे विश्यों में परमेश्वार वास करते हैं और तो उनके समक्स उनको स्रधा करते हुए त्याम को जिना है और अपने आवश्यक्त का ये ग्रहन करते समय ये सामने रखना है जो नियोनत्म आवश्यक्त है उतना ग्रहन करना और वह भी बाकी लोगों के साथ में आज पास के लोगों के साथ में शेर करते हैं इसको ग्रहन करना और ये भी कहा गया है जो आवश्यक्त्या से अधिक ग्रहन करता है इसको अनुचित माना ग्रहा है दूसरा है ये कम सत्थ विप्राह बहुधा वदंति सभी लोग मांगते हैं अन्य उपासने के लोग भी एक शिक्ति है जो सारे विश्व को संचारन करता है हैं करंगाा कि किष्वान है जो संच्व लोग हो वसल्मान हो इसाई हुआने लोग सभी मांगतेछ 14,9 225 क में विस्फेश्यता है अória हैं अगवान का किसी भी रूप में पूजय करिए है कि फिर बहुत आएक हैं विद्वान लोग अपनी अनुहोग एंसार, अपनी रुचि के अनुसार में देखते हैं, अलगल रूप में उसका वरण समय करते हैं, व्याख्या करते हैं कि तो भगवान एक है इसी के कारण अपने देश में अनेक उपासना पधतिया होने के वाउजूद कभी भी आपस में जगडा नहीं करते हैं सब मिल जुलकर रहते हैं अपने रुचिति के अमसार इस रूप में भगवान के पुजा अपने लोग करते हैं इसलिए जी भिन्नता है दिखता है सामने अलगलो प्रामते अलगलो भास्ता है अलगलो उपासना पत्तिया अलगलो जलोई इतना सब होने के बावगे अपने देश में इंग भिन्नता में एक अता को देखते हैं यूनिटी इन डाइवर्सिटी यह अपने भारत का दोसरा जेवन मुल्या थीसरा है आपने देश में इसका शब्द परचलित है शीवी प्यारक्टर अपने देश में इसको बहुत महता देते है ये शील को इसलिए यहाँ पार समस्कुति विकिसित लिए है मात्रवत परदारेशो परद्रवेशो लोष्टवत आत्मवत सर्वगूतेशो ये भावना अपने धर्मपत्नी को छोड़कर अन्य सभी लारियों को माता के समान गंडे करना उनका आधर करना और दूसरों का संपत्ति है उसके अप्रति लोभूर ना रखना क्या होल अपना कश्टार्जीप को अपना मानना और सभी प्राणियों में आत्मा का दर्शन करना यह संस्कुति जब हम अपने धर्मपत्नी चोड़कर वाकि सभी महिलाओं को माता के समान आधर करते हैं कि अपने देश में महिलाओं को रत्यचार हो सकते हैं कि नहीं हो सकते हैं जब दोसरों को धन्यक्रति लोग नहीं है देश में दुनकी प्रश्टाचार यह कैसा बढ़ सकते हैं नहीं बढ़ सकते हैं आत्मात सर्वभुतेश्ट जब सभी प्राणियों में हम आत्मा का दर्शन करते हैं जब दोसरों को प्रत्यचार नहीं कर सकते हैं दोसरों को कश्टा देने नहीं सब्ते हैं, किन्तों आजकल इस शिक्षा व्यवस्ता में विकुलता के करांद, अपने नया पीधी इन बातों को भूल गई हैं, इसो याद देलाने के अवश्यक्ता है, इस प्रकार के जो आपने देश में स्रेश्ट सांस्कुत मुल्यां के विकास हुआ है, इसलिए जो आन्या देश्टों में शायद कल्पना भी नहीं कर सकते हैं, ऐसे महापुरुश्वां को जन्म वाहिया है, सत्यवादी राजा हरीच्छंद्र, सत्यवचन के लिए कहां तक जा सकते हैं, पराकास्ट हैं, मरियादा पुरुश्वत्तम, स्री राम, जेवन के प्रत्यक कदम पर, सोच समझ कर मरियादाओं का पालन करना, एक आदर्श पुत्र कैसा होते हैं, भाई कैसा होते हैं, राजा कैसा होते हैं, हर एक विशय में जेवन भर उन्होंने, विप्तिगत रूप से अनेक कस्टों को जेलते हुए, कि मरियादा उन्हों के साथ नुवने जेवन जिये, उसलिए मरियादा पुरुशत्तम बने, उसी प्रकार अपने देश में सत्थी सीता, साविंत्री, दमयंती, अपने पुर्वत्तर के सत्थी जयमती, सत्थी साधनी, मोला गावरू, तो इस प्रकार के स्रेश्ट जनों का जन्मवा है, और गुश प्रकार नाम कें चच्चे कटते जाएंगे, समय कम पड़ेगा, और नाम लिखते जाएंगे तर खागस कम पड़ेगे, क्योंकि हाजार वर्षों का राष्ट जेवन में, तो बड़ी सुंखला है, अपने जेवन मुल्लियों के लिए जिये, अपने विक्तिगत स्वार्ध के लिए नहीं, सौथा है, कर्तवियों पालन, अपने कर्तवियों का पालन करना, अपने देश में इसका धर्म का शब्द भी प्रयों किया है, प्रत्य के विक्ति का अपने कुछ कर्तवियों होते, उनको पालन करना है, तभी वह हो एक्ति, इस जीवन में, इस दुनिया में, और परलोक में, इस देहत थ्यागने के बात में ही, वह एक सार्धक जीवन यापन कर सकते, अपने देश में पूरोजों ने चार पुर्षार्धों के चेप्चा की है, धर्म, अर्ध, काम, मोक्ष, इस चार पुर्षार्ध है, और बताया है, प्रत्येट मुनिश्य को इनको पालन करना चेए, प्रयास करना चेए, इसमें दोहें, अर्थ, और काम, इस भोत्यक वादे दुनिया से जुड़ा है, और धर्मा और उसमें जो आध्यात में पुताका वास्त में चेप्चा की है, अधिकांश, और मोक्ष, ये परालोग की जेवन, उससे जुड़ा है, ये अर्थावरक काम, जनार्चन करने के लिए, अपने इच्छावाँ का फूर्टी करने के लिए, इकते को पुरुशार्द करना चेए, इसको करता हुए मना गया, किम्तो, इसके लिए क्याम कटते समय, धर्मा और मोक्ष, उसको ध्याम में रखना है, तो अपने प्रयास पूरा करना चेहिए, इस बहुत प्वादी दुनिया में, अपने विकास के लिए आगे बढ़ने के लिए, इस आधिक आधिनिक शद्दों में तो क्यारीर बताते है क्यारीर बनाने के लिए, किम्तो, मर्यादावां का पराम करना, नित्की नियमों के विच में काम करना, अधिक बताया है व्रक्ते के विक्ति को, कि चार पुर्शार्थों के लिए, पूरी तरह से, प्रयास करना चीहिए, और इसके साथ आता है, मात्रु देवो भवा, फित्रु देवो भवा, आचार्य देवो भवा, और आगे जाकर अत्रिदी देवो भवा, अभी हम लोग अपने संस्कारों को ये करतावें को भूल रहें, कि इसलिए कभी-कभी माता-पिता पुजर्गोने के बात रहें, इसलिए कभी-कभी भूल जयते हैं, और टीचर को रेस्पेट करना, कही बर ऐसे गटने ध्यान मैं आते हैं, टीचर को मारपिटे करते हो, कि टीचर के साथ दुर्वयाहार कटते हैं आती देवभा अपने संस्मृतिय को अपने जेवन मुल्यों को भूल जाने के करण कभी कि आइसा भी घ्यान में आता है विशेश करके शेहरों में तो आती दे नहीं आने से टीक है ऐसा सोचते कई कि को विवस्ता करने पड़ती है कश्टा करना पढ़ता है कभी कर अब evolve v selective गयास आ इस परकार करें इस प्रकार करें मां शcciones 시작 पर से सामने लानी के आँ सकता है कि अपने जेसे बताते हैं गेत में निर्माणों के पावन योग में हम चरिप्त्र निर्माण न भूले स्वार्द साधना की आंधी में मोसुधा काल्यान न भूले अपने कैरियर बनाने के लिए प्रेयास करना छे थ्राजन करने के लिए औरकाण समह और कि यह कटते समय हम इस दुनिया के स्रयाष्टा जेवन जिसके माना जाते है मनुषय जन्मा मनुषय है मानव है मनों के संतान है तो भूला नहीं कि इसलिए अपने मेक्तिकाते चीज़ों के लिए काम करते समय भी यह नहीं की यह को रखलें है इसलिए निर्मांणों कि पावनि मिर्माण अपने विप्र्तिकत है परिवार कहाओ है समाज काहाओ राश्टर का विस सारी विस्वों करते हैं सब दय से आब वह नैटी कुछ प्रयास करते हैं तो निर्माणने को पावनी को बन जाता है कि अपने देश में हम सभी जानते हैं कि अपने सामने ही कई बहुत कुछ करता है कि नितव यह कम खर्चा से अपने जेवन को चला है कि तो समाज के लिए बहुत कुछ करता है कि आधरिक काल में आचारिया प्रफुलक्चंदर राई का नाम आता है कि अभी से करवना की संकाट का समय यह हाइड्रोक्लोरिक्विन हाइड्राक्सी क्लोरिक्विन है कुछ चर्चा है अमरीका भी बड़े परिमान में यहां से लेकर गए थे हाइड्राक्सीटोरिक्विन है विश्यश करके इसका मलेरिया जवर का समय सिविद्साल करते हैं आपके छेप्चंद से कलो रएक विश्कार किया था प्रफेसर थे, उद्यग पती थे, साइंटिस्ट थे, सामाजी के कारिगटता थे, राश्ता जेवान में उनका विभिन प्रकार के बड़ा योगदान, उनका कभी फोटो देखे, उनके वरिशिगा जैसा लगखा, एक दव सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग, एक बड़े वेशिबु सा देखने से भी ध्यान में आता है कि एक दम सिंपल है साधारन विक्रित्ता महान थे, इंक जब उमर हो गया, उर्थावस्ता पहुंच गई, तो उस समय उनका साहेता करने के लिए ये साथ में, एक विभितिगता सज्चिवर थे, एक ये वक्त है, कि प्रफु जलबान का समय है, समय उमर के साथ से नहोंने क्यावल कुछ फल लेते हैं, अवी जलबान नासता होगरे शत्ता आज के लो प्रचलिक हुआ, बढ़गे आज के लो पहले तो अपने देश में एक प्राचन काल से ही, फलाहर शत्ता था, सुब उटके लो फल मूल खाते हैं, और देरे देरे 11-12 बिजेक आश्वास भोजन काते हैं, यह उता था वर्चन में, जलबान है तो पहले खास नहीं तो प्रविकाबरे काते हैं, खुछ फलमोल लेते हैं सुब जलबान के समय, उस समय एक दिन फलमोल लेते हैं, उसका मुली उत्तता साधान तीन पैसा, यह बात है को 90 साल पुराणी बात है, उस समय तीन बैसे में तो खाने के लिए परियाप्ता फलमोल लेते हैं, एक दिन उनका जो व्रेक्तिकता सच्व, युवक्त, तो अधिक फलमोल लेकर आये थे, प्लेट में, और प्रविकाबरे चंदर आजे देखे, यह फलमोल तो ज ज्यादा है, और वो भी दिखे उनको ज्यादा पक गया है, दो सर दिन खाने के लिए उनको खामे नहीं के खराब होच जाएंगे, उसी दिन खाना पड़े, तो व्रेक्तिकता सच्व को बुले, देखो, तो मेरे लिए आज फलमोल ज्यादा लेकर आये, यह तीन पैसे में मैं अधिक नहीं लेता, फिर तुमने ज्यादा लाए है, कि तो यह आज खालोंगा, कि तो कल मेरे लिए फलमोल की व्यवस्ता नहीं करना, तो यह वक्ते सच्व को मन में लगा, इतना बड़ा आत्मी है, तो फलमोल ज्यादा होने से क्या हुए है, यह बोल नहीं के कल जलब फल नहीं करूंगा, फल नहीं खाऊंगा, लगा यह वक्तों, कुछ दिन बीच गए, यह प्रफुले चंदर आई जी को मिलने के लिए, तो वहां के कुछ सामाज के कार्यकरता आयता है, और उनको अपने सांस्ता कार्यकलोपन के बारे में जान करें कि क्या क्या कम करते हैं, लोग सामाज के लिए, और बात में बताए, हम और भी काम करना चाहते हैं, कि तो हमारे पास धन की कमियोगी है, तो प्रफुले चंदर रायजी युवक्ति विक्तिय सच्चु को, बोले, मेरे पास्बूक में देखोते एक बात, ब्यांक में कितने ऐसे हैं, और ये युवक सच्चु देखकर आए, बताया, पांच हजार रुक्य से तोड़ा अधिक है, फिर प्रफुले चंदर रायजी बोले, मेरे चेकों के लेकर आवे, लेकर आए, पांच हजार रुकय का चेक काटका, वो सामाज समस्ता कारिकेट्टाओं को दिये, बताये, अभी इतना ले जा पिर कारिकाट्टाओं लोग उनको धन्यवातर देखकर के चेलेगे, विक्तर सच्च युवक्को मन में रहा नाएगे, और पूच लिए, सार्थ, आ पुच्देंद फल्लमोंतर ज्यादा होने से नाराज होगे, दोस्तर विदेन बुखा पेटर रहे सुबा, फल्लमों लह आपने, आसानी से, तब प्रफुले तिंदराय जी हसकर बोले, अरे नौ जबान, मैं मेरे विक्तियत आवाश्यक्तों के सीमित रखता, इसमें समाज के लिए सहयो कर सका, ये वास्तों में, ये साधारण जेवान विच्च विचा, सिंपल लिविंग हाई तिंकिंग, अपन देश में आईसे लोग ही थे, तो हमको प्रेरना लेने चेहिए, अपने जेवान विफुलें के बारा बें चर्चे पटते समय, ये पांचवा बात है, पर्या वरन, जल सम्रक्षन, बूर्जा सम्रक्षन, इत्या दी पात है, अपने देश में ये माना गया है, इसे पहली ब यह ज़ा ही चर्कुरतिसी हो प्रकुरती का धौना कासिए चिल्सक्राई चेए प्रकुरीटे और 要स्चोंती पशे नहीं हो कि यह शर्ण के लिए तो solemn है मैं, एक डूहर सब्सक्राइब क्या सब्सक्राइब कि से तो लह भागौ connecting तो गायको मारा के बेचके पैसे ज्यादा कमाएंगे यह तो गलत पाते उसी प्रकाथ जल्ड हो पूर्जा हो बाकी प्रकृति जो मिलता है जो भी संपती जो भी चीज तो अपने अवश्यक्तित आवस्चात्तों के लिए जितना चाहिए इतना ही लेना अधिक नहीं लेना च में अंतरराश्ट्री ने स्थरुपर एक बड़ी कारिक्रम था इसको चेट्चा का विशेतर परियावरण उस समय भारत के प्रधार मंत्री पीवी लर्षम और जानते हैं कि विद्वांते और वहां काफी चेट्चा चेली परियावरण के संबंध में जब नर्सम और राजी के बात आई बोलने का बहुत ज्यादा लंबा भाशन नहीं दिया नहीं संक्षेट में बुले देखिये आप लोग इतना बड़े-बड़े चर्चा कर रहे हैं कि तो हमारे देश में प्रकृति पर माता मानते हैं हम लोग प्रकृति के साथ सामंजेस रखने के बजाए तो प्रकृति के साथ सामंजेस रखने के बजाएं तो प्रकृति के आम लोग नश्टा करने में लेगे हैं अत्याशा प्रकृति के दोहाने टीक है सोशाने टीक नहीं है इतना कहाओं अपने देश में देखिये माता बच्पन से शिशी को सिखाती है यह तुलसिय माता है प्रणाम करो गो माता है प्रणाम करो गो माता है प् परकुर्ति के साथ छेड़ चाड़ करने का अपने देश में यह संस्कुति नहीं है देश की इतियास में जाएंगे तो कई बार आइसे अपको उदाहन बिलेंगे एक पेड़ काटते समय पेले पेड़ की फूजा कटते है वनवासी कि उसके बार दिए उसका कटते और नए पूदी लगाते है कि पूजा क्यों करना अनमती लेना मैं आपकोने आवस्चक्ता के लिए फिर काटना पढ़ रहे मुझे शमा करना है कि पूजा करके अनमती लेकर के तब अपने देश में प्रकुर्ति के साथ सामंजस रख कर जीना है तो यह एक बड़े जिवन मुले अभी तो हम लोग देख रहे हैं प्रकुर्ति के साथ चेट-चेट करने का दुष्पढ़ना में क्या है प्रकार के दिख रहे हैं टेम्परेचर बढ़ना वर्षों का कमें तो कई बार इस प्रकार के बहुत आरे हैं चटवा है अपने जिवन मुल्यों का एक आलब्ड़ प्रकार की विसेशता है हम लोग रूड़िवादी नहीं है राचिन कल्स आत्म साथी करन इस पर विश्वास रखते हैं तो हम लोग को कुछ चीजों को लेकर कुछ धारणाओं को लेकर जीरें जब कोई नया विश्वास सामने आता है अपने देश में कि उसके बारे में विचार करना और उसमें अच्छा ही है क्रहान करना आगे बढ़ना रूड़िवादी नहीं के जो पहले से चेली आरहे है वही मतल़ सब कुछ अच्छा है नया है एककम गर्लत आईसह नहीं और नया जो भी है सब कुछ अच्छा है क mieć नए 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 चीज वार्कें अलर उसमें अच्छे बात आपना कर ले हैं आत्मास साती करान से मेडिकल में भूते इस्सीमिलेशन मतलब पुर इतना अपने शरीर के साथ भुलमेल जाते हैं और अलगा स्थित्त नहीं रहते में अपने देश में कई बार आकरमन हुई प्रवि आपने भारत में धिर दर एक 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 को आत्म साथ करन करते गहें यह आत्म साथ करन नया चीज़ें को ग्रहन करना आगे बढ़ना अतिकुरातन नित्यन उतर यह बात है यह अबने भारत दुनिया में अत्यनतर प्राचेन देश होते हुए भी नित्यनोतन अभी बना है इतना विदेश आकरमनकार आये इतना विद्धोंड सके ग्रीक, पोल्ड, कुषान, बार बार इतना कितना लोग आये बात के करन में मुसल्मान आये सब आये क्रिश्टियान को फिर भी अभी भी हिंदुस्तान में एक सो करोड से ज्यादा हित्तों जीविद्ध मृत्यूंजे भारत यह अपने देश के एक बड़े मुले है आपको साथ दे करना नया चीज़ां को तो उसके बार में विचार करना विसलेशन करना अच्छे चीज़ें को ग्रहन करना और आगे बढ़ना अपने यहां जीवा फुक्री की पानी जैसा नहीं है एक जगह में पढ़ा करते इसे नदी प्रवाद कर जैसा है आगे बढ़ते जाते आगे बढ़ते जाते आगे इस प्रकार के जीवान हुले आपने वैल्यूस हाँ आति है अउर्ग हाँ दोश्ड़ा के सनल्दत में विचार करते समय ये बताते हैं अजिवाद इना विपक्तियः याव्य में बढ़ते हैं जो मोक्ष प्रदान पड़ती है वो ही विद्याय। मोक्ष मतलब आध्यात्मुरुप से वो ये कलवप्रकर करकी। किम्तों इस दुनिया में भी इस भोद्यक्वादी समाज में अपने जो अंधा विश्वास, रूड़ी, पुरूती इससे मुक्ती चाहिए। दहेज प्रथा, अश्प्रस्यता, मध्यपान, कई ऐसे जो समाज में अनुचित बाते हैं, उनसे मुक्ती पाना। ये भी आवश्यक है। गरिभी से मुक्ती मिलने जी। इस प्रकार का ये साव इद्या या विमुक्ती है। तो इसके लिए प्रयास करना। ये शिक्षा का एक महार लेक्षा है। स्वामी विवेकनन्द शिक्षा के बारे में कहते समय दो प्रमुख बाते बोते होते ह। पहले बार शिक्षा के मात्यम से मनुष्य का शील निर्मण होना चेहिए। जो चरुत्र गटन बोलती हमलों कारेक्टर बिल्लिंग। इक कारेक्टर बिल्लिंग होना चेहिए। सत संस्कार उनको मिलना चेहिए। दूसरा है अपने पाइरतवर खड़े होने के लिए स्वाव लंबन इस प्रकार की सिक्षा मिलना चेहिए। एक तपने वित्यतरुप से संस्कार रित हो। दूसरा इस दुनिया में जीने के लिए जो आवश्यक्ता है उसको ग्रहाने करें। हम जब इसके बार में चर्चा करते हैं। शिक्षा करने के बाद मौनिश्यकों आत्मा विश्वास से बढ़ना चाहिए। यह आत्मा विश्वास के बिना शिक्षा को क्या फैदा है। आदमी ड़ते रहते हैं हमेशा। खनी फीशन में रहते हैं तो उससे कुछ आगे मंड़ने सकते हैं। तो प्रचन्ड आपने विश्वास से चाहिए। मनिश्यकों आगे बढ़ने के लिए। जो शिक्षा ग्रहन करता है। उनका मन में विश्यकों के बारवेस पश्टता, मिर्भेडता ये सब आना ची। मन में एक पवित्रभाव गयनार्चे ने किया है। इसले एक मन में एक पवित्रभाव ये आना ची। साथ ही उनका विक्तित्त विकास वना ची। मालिक बनने का स्यावक नहीं। सहनिक ब़ेंवे इटना बड़ें को समयर देखने मीमिलता चैसरे फिर नभें कि भूब महीं बखार हgod मिलता है कि जिल्देग अनुछी कि नहीं जाना चाहर होजा है संवा मैं मालिक बनने का कुछ नया करूंगा और दस लोगों को रोजगर दोंगा सट्वेट लेकर रोपे रोते जगा जगा बटकना नहीं यह मालिक बनने के लिए तो आपनी उसास चाहिए पहले उनको निर्भीक स्वभाव चाहिए तो ग्यानाटजन का प्रती उनका सिंसेरिटी चाहिए तभी वह मालिक बन सकता है तो रोणा धौन नहीं है और दस लोगों को रोजगर दे सकते यह आत्मी उस्वास बढ़ाने के यह वास्ता में यह सिप्षा है अभी भारत में लाक्तर उनका समय अपने मारण यह प्रहनमंत्री नरेंद्र मोदीजी के अपने देश के सामने बड़े लक्षर रखा है आत्म निर्भर भारत भारत एक सब्सक्राइब लोग आते निर्भर हमाँ चीए आर्थी कुछ से फेड़ होने के लिए प्रयास करना चीए उसके लिए स्किल डेवलोप MEL के प्रखार की षरी चीदे शीक पड़ेगा क आम सहीखना पड़ेगा क्या कि अधीर आटिकलल सिक्षा से यह इतने जीवित भी नहीं रह सकते आगें भी नहीं बढ़ सकते हैं। थियरी के साथ साथ प्राक्टिकल स्की डवपमेंट विभिन्न प्रकार के काम है। काम सीखना है। और देश को सहलम भी बनाने के लिए स्वदेशी अपनाना पड़े। स्वदेशी मतलव कल स्वदेशी वस्तो व्यावार करना इतना परियार्थ नहीं है। स्वदेशी व्यावर तो करना ही चेह। साथ साथ अपने स्वदेशी स्वभाषा अपने भाषा स्ववेशा स्वभोषा ये सारे चीज अपने देश का है। यह सांस्क०्त पिस्षताय में थे हं उन्गों करना चाहि और शोदे श्युवस्तोdade सोदेश सिवस्तो था मिले तो इसका tässä सिवेश हुआ कर और देखे कभी हो जियान में अप्ड़िना कंसा है इससे होने वाले जो प्राफिट है अपने भारत में रहेगा नो बाहर जाएगा तर वो वस्तो खरिदने के बाद प्राफिट यह अपने भारत में रहता है उसको स्वदेशी मानना चाहिए तो वस्तो खरिदने के बाद में प्रॉफिट है अपने भारत में रहेगा बाहर नहीं जाएगा इसको स्वदेशी मारना चे इस स्वदेशी भावना और इस स्कील डेवलक्पेंट इस दुर्ष्टी से प्रया से करेंगे तो यह आप मनेर भार भारत इस विशमल आगे बढ़ करने का और संस्कार प्रदान करने का कुछ व्यवस्ताय है प्राचिन काल से अभी तो प्रमुख व्यवस्ताय रही है प्राचिन काल से अभी भी है तोड़ा खमजरुए है किता है पहले तिलिवी भाष्टा में इसको बोलते है वडी वडी मतलब मां का गोध शिशो पहला सिक्षा प्राक्त करता है जन्मदात्रे मात से मां सिक्रातिया शिशो को पहले दूसरा है बडी बडी मतलब स्कूल सब्सकьत कर दो हो कि हैं कि यल्की स्कूल हो है एक गुडि कि औैसा है विए मंदीर तीसरा है गुडि मतलब मंदीर असाम में नामगर बोलते हैं अधिकांस गुड़ी यहाँ भी है मंदिरों गरें फिर भी साधान प्रचलन में जदा गाओं में नामगर चलता है यह भी एक संस्कार देने वाले केंद्र है समाज में यह वड़ी बड़ी गुड़ी मां का गोभ यहने परिवार पुरा और बात में विद्याले और यह मंदिर अथवा नामगर वहां से सिक्षा मिलती है यह सिक्षा केंद्रों को फिर से मजबूत करने के आवश्यक्ता है तो अपने देश में प्राचरीकाल से कुछ व्यवस्ताय है ब्रह्माचरिया, ग्रोवस्ता, वानप्रस्त, सन्यासर तो इसमें मुझे लगता है वानप्रस्त आश्राम इसको विशेश रूप से सारे देश में सक्रिय करने के आवश्यक्ता है एक उम्र हो गया बच्चे पड़े हो गए परिवार का दायत संभाल रहें तो गुरोश्त को वानप्रस्तवास्ता स्विकार करना चाहिए याने रहेंगे घर में कि तो घर के काम होगा रहें धानार्जन इतेदे में वह वियस्ता नहीं होंगे उनका अधिकानस्ता समय सामाज जाएगा रहेंगे घर में घर का परिवार सदसर पोज कब लेंगे उत्सा देंगे कि तो नाधिकानस समय सामाज दिकाम में जाएगा यह वानप्रस्तास्रम इसको विसे शुरुप से सक्री करने का आवश्यक्ता है कि यूंक्ता संज्याश्य बनना पहाड जेंगलों में ज अस्तास्रम के स्विकार करने से भारत को स्रहस्ता भारत बनाने में इसमें सायव होगा है और मैं विश्यकों समाप्ति के बूर ले जाता हूं कि एक कहानी कुछ दिन के पहले जो बढ़ा था तो आपके सामने के बोलने का मन कर रहा है कि कहानी का नाम है कि गौतम बुद्धास फोर वायरिस स्टोरी कि लगता है गौतम बुद्धा तो यह की शायदी किये थे और बाद में तो घरबड़े छोड़ कर साधना में लगे बहुत दो पासना का उन्होंने सापने के सब जानते हैं फिर चार पत्ने कहांस है वास्ता में ये कभी कि कल्पन है यह कि वेक्ति सज्जन तो उम्र हो गया तो उनको लगाए कि मैं ज्यादा दिन जीएंगा नहीं पहले पत्ने को बुलाया बुलाका पुछे मैं तेसे दुनिया से जाने वाला हूँ वो समय के बाद तुम मेरे साथ चलोगे तो पहले पत्ने बुले करने के बाद मेरे साथ नहीं चलोगे तो मेरे लिए कुछ किया तो मैं भी तो कुछ किया हूं तुम मेरे दौरत पर सारा जेवन चला है कि दूसरे पत्री से पूछे तुम चलेगे मेरे साथ बोले कि नहीं बिलकुल नहीं तो पूछे आपके लिए कितना सपना देके थे कितना प्रयाद से किये थे तो वो बोले मैं भी तो तुमको तो जेवन बहुत शुक दिया हूं इसके मुझे दूसर अरफ नहीं कर सकते हैं मैं नहीं जांगे तुम्हारे साथ तुम चलेगे कि नहीं मेरे साथ बोले कि थोड़ी दूर तक जाओंगे क्योंकि बहुत कुछ मेरे लिए सुचा है मैं थोड़ी दूर तक जाओंगी तुम्हारे जब मृत्वी होगी स्मशानता काओंगे तुम्हारे साथ उससे आगे नहीं कि शवत्ता पत्ने बोले मैं चलेगे तुम्हारे साथ वास्ता में चार पत्ने पहले पत्ने जो कवी की कल्पना है शरीर शरीर के लिए उन्होंने बहुत कुछ किये पैसा भी कर्चे किये बहुत कुछ ख्याल रखा सुन्दर अच्छे से रखने के लिए कि शरीर तो आत्में कि इसे दिनिया का चोड़ने कहां जाएगी वही मतलों इसका दान सांसकार होता है उसरा पत्नी वह है इनका आग्या पार्चियून कि उन्होंने बहुत कुछ सोचा है समझा है प्रयास किया है अपने यांबिशाल से पोड़ा करने के लिए पैसा कमा यह बहुत लग्जूरी यह सब कि एक है कि तो होता आत्मी मुर्थ होने के बाद कही नहीं जाते हैं साथ में तीसरा पत्नी यह फ्रेंड सरके लिए फ्रेंड से रेलेटिव से यह लूबत कहां तक जाएंगे समझान तक जाएंगे आगे नहीं कि चौता पत्नी है कर्म फ़ल हम इस दिनिया में जो कटते हैं वह साथ में जाती है मृद्य का बात में कि हिंदू लोग है नश्टा नहीं हो साथ में जाती है वह कर्मा फोल के आधार पर विक्ति दूसरा जन्म लेता है इसलिए गौत्व मृद्धा का जो चार पत्रियों का जो कहानी इस शरीर और अपने भाग्या और अपने वंधु मित्र और रेलेटिव सिल्लों के बारह में लोगते हैं इसका जब भूलने से बिए यह रियल्टी है इस दुनिया में कि कर्म फल है यह ज्यादा महुत पूर्ण है यह साथ में जाने वला है तो आपने जो इसके बारे में प्रएयस करना चाहिए विद्ध्याभारती विशेश करके जब आपने विद्यार्द्यों के साथ में संपर करते समय सब देखना चेंग अपने विद्यभार्थी विशेषता है अभिवावक संपर्क गाहने खेल गीत इसके लिए प्रैक्टिस करने बढ़ता है अभी नए टेक्नों जा रहे थे कंपेटर अंपेटर मतलब सुलेक का महत तो कम नहीं होता है तो हमेशा रहने वाली इतना DDP करने से भी जो भी करने से भी हाथ से सुन्दर अक्षा लिखने का अभ्यास होना चीए विद्यार्द्वी चात्र संसर्द स्टूडेंट्स पार्लमेंटे जम लो शिश्यु सभा चात्र सभा के इस प्रकार जो बोलते हैं यह भी अपने विद् प्रणाश करने के लिए विश्युकर करके नेतरुत्त गुऴणों का सवस्कूति बोध्याजना अपने देश के बारे में सब अच्छे जान करें देना को नवाच्छा नए नए प्रयोग करना यह भी अपने विद्या बार्त विश्युकर कंसे करना और पंच प्राण को सक्रिया रखना पंच प्राण मतलब विद्यार्थी है जो विद्यार्थी है आचार्य है प्रबंद समिति है अभिवावक है और समाज में आपने वेलिविशर्स यह पांच मिलकर पंच प्राण दोलते हैं और संद्धड़ इसानै करदब ऑने कषच्वह अघजार्य है और सामाल पर भावत समिति है यह इंजािकी पांच प्राण को सक्रीलर खना प्राण-गी KP的 बढ़रान में लेजाना है है और इन डिन बात वह सक्वहरा राथी बढ़रामने है विद्याखना प्राण में रजाता में इस सदी के अतले वास्तान पीश्वी सदी के जो महा नितिहास कारों में से आर्नार्ड टाइन्वी इंगिलेंड के तो उन्होंने दुनिया के 26 इस सभ्यता सवंस्रुतियों का ग्याराइस अध्यान किये इसके बाद उन्होंने एक किताब लिखे इस्टडी आफ फिस्ट्री बाराव वालिम से विसमें बहुत बड़ा ग्रहां है इसके अलाव विन हुने आजारों संख्या में लेख लिखे सेमिनेर्स में प्यापर हो गया उन्होंने प्रस्वत किये इसलिक महा नितिहास कारण में उनके एक नाम आता है इतने अध्यान करने के बाद तुरियां का अंते में यह निश्कार्षर पर आये यहार्नार्ड टा उन्होंने बताए विज्ञान और रिलिजियन इस साइंस और रिलिजियन दोनं के बीच में सामंजस रखने के अद्भूत क्षमता है हिंदो ज्यवन मूल्य में है इसलिए आने वोले से सारे दुनिया को यह हिंदुस्तान भारत यह रास्ता दिखा सकते हैं इसलिए उसे दिशा में देश आगे बढ़ रहा है हम भी से देश का नागरिक होने के नाते अपने प्रयार से करना चाहिए और शिक्षाक्षेत्र में इसे शुरूप से हम सब काम कर रहे हैं तो इसलिए यह वैल्यों बेस एजिकेशन इसके ध्यान में रख करके अपने भारत के जिवन मुल्य इसको समरक्षन करना समर्धन करना और अगले पीडी को संप्रेशन करना इस दिशा में काम करेंगे और आप सबने इतना दे मेरे विचारों को सुने आप इसलिए आप सभी को धन्यवाद यापन करते हुए मेरे बाद यहाँ पूरी करता है नमस्कार